सबसे पहले तो कथक की आप जो है, जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं उस पर आप आप एटलीस्ट एक मास्टरी तो करें। जो मैं जब मैं कह रही हूँ कथक के टेक्निकल एस्पेक्ट्स वगैरह, वो एक ग्रामर की तरह है, व्याकरण की तरह है। अगर आपके हाथ ही नहीं जा रहा है, आपका पैर जो है ताथे थे तक साफ नहीं जा रहा है, तकिट तकिट नहीं साफ जा रहा है, तो फिर आगे क्या करें, तोड़े क्या है, परन क्या है, आमद क्या है, वो तो चीज़ें उनको पता होनी चाहिए। तो व्याकरण जो है वो, और उसमें एक बॉडी की मूवमेंट को रम लेना चाहिए। आपका मन जो है वो कथक में रम लेना चाहिए। जब आपकी वो भाषा, कथक की भाषा आपने अपना लिया है, तब फिर आपकी सोच पर है कि आप उस उस भाषा को किस तरह, तो ये ज़रूर। और मैं एक चीज़ और कहूँगी, गहराई में जाए, ऊपर ऊपर ना रहें, क्योंकि ऊपर ऊपर रहने से फिर बुलबुले की तरह है, आज है कल चला गया। वो गहराई रहेगी तो वो सागर की गहराई जो है वो आगे तक चलती जाएगी, और वो फिर आप जो भी उम्र हो वो आपके साथ है, क्योंकि कथक तो सिर्फ एक माध्यम है अपनी इमोशंस और को व्यक्त करने का। तो दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी है, एक सही grasp of the entire grammar of Kathak और एक गहराई, और और उसमें जो है इमोशंस के के बगैर कुछ नहीं होता है। जीवन में हम लोग सब एक मुस्कुराहट के लिए जान देते हैं। अगर किसी ने ऐसे मुस्कुरा कर नहीं देखा और ये तो पता चल जाता है। तो एक बॉडी भी बता देती कि वो मुस्कुरा रही है बॉडी कि नहीं कर रही है, वो आपसे नाराज़ है कि नहीं। पीठ भी बता देती है कि आपको पूरा चेहरे से नहीं बताना। अगर चेहरा बहुत खिलखिलाकर लेकिन आंखें नहीं हंस रही हैं, यहाँ से आप नहीं है तो पता चल जाता है। तो वो गहराई जो है उसमें रमना है। एक पंचमुखी परण है जिसमें पांचों जातियां हैं। जातियां हैं मतलब कि जो एक तिश्र है, चतुश्र है, खंड है, मिश्र है, संकीर्ण है। <clears throat> ना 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 किट तक तागे तिरक दिंग दा तागे तेरा किट तागे तिरक नाना किट थो तक किट ती के तागे तिरक दिंग दा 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 तागे तिरक दिंग दा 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 तागे तिरक दिंग दा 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 ना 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 किट तक तागे तिरक दिंग दा तागे तेरा किट तागे तिरक नाना तो तक किट दी तागे तिरक दिंग दा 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 तागे तिरक दिंग दा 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 तागे तिरक दिंग दा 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 ना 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 किट तक तागे तिरक दिंग दा तागे तेरा किट तागे तिरक नाना किट तो तक किट दी तागे तिरक दिंग दा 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 तागे तिरक दिंग दा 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 तागे तिरक दिंग दा दा दा।